कि आप आप सभी लोगों का दूबेद्यकैद्मी बहुत-बहुत स्वागत है तो आज हम आप लोगों को बताने बाले हैं कोलें काइमा के बारे में तो यह पर्मानेंट टिस्यू का यह टाइप होता है इसका नाम है आपका क्या क्या कॉलेंट काइमा दिश्यू आर ओल्सु यह टिस्यू जो होते हैं जीवित होते हैं बेंग लाटते हैं यहां तकी जो वहती हैं वह रोती है वह मौती है दीज आर अनीवल नी ठिक लेकिन जी आसमान रूप से पर मौटी होने का मतलब है कि कौनों पर जैसे यहारे पर रसेले ज्यादा मौटी होती है अपेच्छाए बीच में होसे निटी üलाइकती पलर निटेसं को ओँने अघ्रिक सेंखोनम स्वारा लुए रूद लिख्ण हो है ज़ती है क्लिको यहां लिखन मौटी है का यहां पर हमने मालो यह अधर एक घंड कई जगाए तो लेकिन इंके अंदर जाती है इनके अंदर के अंदर खाली जगए नहीं पाई जाती है है तब्यालिखा हुआ और आल्सहा यह इंlive है कि और दे तरीके से अहें नहीं दो मॉटाई है वह अछनु कि वजह से और आल्सा अपड़ी और किसकी वजह हैं ब्रट फैंटे रिलिंग डिकें इसमें आपका कभी भी लिंगें सामेल नहीं रहता लिंगिन भी एक तरीके से material है चिपचिपा होता है और ये कई चैलों में कई तरह के प्लांट की चैले उनमें पाया भी जाता है लेकिन यहां पर पर्मानेंट सेल का जो पार्ट है कॉलें कायमा इसके अंदर आपका लिंगिन नहीं हो करके पेक्टिं इसके कौनों पर पाया जाता है कॉलें कायमा चीफ लीड़ प्रिजेंट इन पैरिफेरल रीजन और बैस्टेम जो तना होता है उसकी परधी वाला जो हिस्सा है जैसे मालों की यह तरह स्टेम है तो इसका यहां पर जो परधी है यहां पर इसकी आउटर वाली उसमें यह पाय जाते है कौन पाया किया अब करते हैं प्रोवाइड सपोर्ट ब्रदान करता है मेकेनिकल सपोर्ट का मतलब होता है यांत्रिक यांत्रिक सपोर्ट देता है सहारा काम है किसका कॉलिन कैमा का मेंख साथ नैट नंकलते हैं उनको मजबूती देने का और उन्हें flexibility देगा लचीलापन देने का काम है किसका कॉलिन कायमा का ठीक है अब दूसरी बात यहां पर और है किलोरोफिल containing कॉलिन कायमा आदा photosynthetic किलोरोफिल जो containing कॉलिन कायमा है वो photosynthetic होते है photosynthetic का मतलब हो जाता है कि वो सभी जो होते हैं उनकी अंदर किलोरोफिल पाए जाता है किन कॉलिन कायमा के असंदर जो कॉलिन कायमा मतलब आपका किलोरोफिल कंटेन करके रखते हैं वो photosynthetic होते हैं मतलब वो खुद भी में अपना खाना बना सकते हैं मतलब photosynthesis process को complete कर सकते हैं तो यह थे आपके कॉलिन कायमा के वो points जोने आपको जाना बहुत जरूली था और यह थे इसके function ठीक है तो फिरसे मैं बता दूँ दरसल आप लोगों को कि इन points को आपको याद भी करना है और साथ में अपनी कॉपी पर note भी करना है अब बात करते हैं यह था आपके बार कोईलिन कायमा के बारे में अब यह में और भी कुछ चीज़े जाननी है जो इसी वीडियो के अंदर जानेंगे ठीक है कि अधिक का मतलब होता है कौन यह कि लॉंगिनिट का मतलब होता है आकार में बड़ा हुगा ठीक है अच्छा फैलर स्विस का होता है कोस्की इस्थान एवली मतलब होता है समान रूफ से अन एवली का मतलब क्या होता है असमान रूफ से चीफली का मतलब होता है अधिकतर अल्मुष्ट का मतलब क्या होता है लगवग अल्मुष्ट का मतलब होता है लगवग अल्मुष्ट का मतलब होता है लगवग ठीक है पैरिफेरल का मतलब का मतलब होता है परधिय ठीक है अच्छा मॉनो कोट का मतलब होता है एक बीज पी मतलब एक बीज पत्री वाले जो पौधे होते हैं उन्हें मॉनो कोट कहते हैं जैसे कि आपने गेहूं देखा हुआ तो गेहूं की अब जैसे गेहूं उपजता है तो उसका एक ही मतलब जैसे द mango का यह लेकिन जो बॉता है उसका एक ही तुकड़ा रहता है दो टुकड़ां में नहीं बड़ता मटल का दाना का भी देखना और फिर उसको मटल को चीलना चिलने के बाद फर उसको का देखना दो उसमें यालग यालग हो परिधियाए का मतलब किनारा होता है यहां लाफट किनारा होगा वो इसके बोड के कहला है इसे परधी कहते हैं तो परिधिय वालो जो होते हैं heading pर सलेखे हैं उसके जो तना का जो मतलब भारी होती है बहारी जो सीमा होती उसमें ये पाए कौन पाए जाते हैं कॉल इनकाइमा टिश्यू आपको यह फिगर भी बनाना ही यह मैंने जो फिगर यहां पर बनाया हुआ है वह को इनकाइमा किस तरह के टिश्यू होते हैं आखर इनकी क्या खासियत होती है दरसर इनकाइमा जो टिश्यू होते हैं वह पर्मानेंट टिश्यू को ही टाइप है और यह प्लान्ट के अंदर पाए जाते हैं पहले तो आप लोगों को यह रिमेंबर रखना बहुत जरूरी है ठीक है तो अब हम बात कर रहे थे दीवजाजा हार्ड रिगेड एंड़ डड लिंगिन दसन क्या होता है कि यहां जो लिंगिन पदार्थ की जो मैं पिछली वीडियो में बात कर रहा था वो लिंगिन पदार्थ इसी की अंदर जमा होता है और लिंगिन पदार्थ एक तरीके सीमेंट की तरह हाड होता है तो यह पौधिय को बहुत जादा मजबूती द हें हाडइनिंग का मतंब होता है बहुत कथोर मतेरियल है वोग है द्याक गियु दब Keeping 딱 있다 इस who मेन काम है कि concept देना प्लांट को सब्सक्राइब को मतलब घरए होने में मदद करता है नो felt falling आइमायों के भी मतलब और भी को मि आइंट प्लांट को जो मेकेनिकल सपोर्ट देता है वो यही टिश्यू है आपका कौन सा इसके लिए इन काइमा ठीक है अब इसके भी दो टाइप होते हैं इसके भी आगे चलके टू टाइप हो जाते हैं तो सबसे पहले क्या है फाइवर है यह बहुत ही जादा इलोंगेटिड होते ह का मतलब होता है लंबी सेले होती है बिद्दा प्रोड बिद्दा पॉइंटेड एंड और इनका जो एंड होता है अन्त जो होता है वो पॉइंटेड होता है पॉइंटेड मतलब नुकीला तो इस तरह से पॉइंटेड एंड वाली होती है इस आर फाउंड अवांड डेंट में बाटा गया है पहला है जाइलम एणन्द बुडफाइवर और एक है आपका फ्लोइम एंड दा कि बाश्ट फ्याइवर्स दो इन ग्रुपों में इसको डिवाइड़ किया गया है तो अब हम लोग इनको जायल in the Mike about sidewall एड़ेंघ इम्ताइब डारे में पड़ेंगे एड में थेम्हें फिलोकों के बारे में भी पढ़ेंगे तो यह रहना का सब्सक्रिए माप करका पांथ करना है जो भी दे रख्णा है न पूरा कापूरा परणा है तो बड़ मीनी क्या है हमारे पास में मरे हुए उत्तक एक इसका मतलब डैट इस्थू को पड़ते हैं मरे हुए उत्तक ठीक है बैरिशिक का मतलब होता है बहुत मौटी बहुत मौटी तरीक नियुक्त के लिए नियुक्त करना कि इस इस लाइज कर देना जैसे मालो कि मैं यह वीडियो जो मेरा चैनल है इस बात के लिए इस लाइज है कि सिर्फ मैं यहां पढ़ाने की वीडियो डालता हूं मतलब इस तरह की वीडियो नहीं डालता जो आपको फ़ं भी दें मजाक भी आपको आनंद दें खुसी दें अगर चलो ठीक है ऐसे ही ऐसा मतलब बोलने से मुझे काईडिया है कि मैं अपको सिस ही यह करूंगा अगर हूंगा जिससे आप लोगों पढ़ने के बाद में आसा रिलेक्स मिल जाए तो फिलाल अभी मैंने आपको यह बड़ मीनिक बता जी आपको परिशान कर सकते थे ज्यादा मतलब बड़ मीनिक ऐसे भी नहीं है जो आपको परिशान करें इसमें तो इसलिए मैंने कमी मीनिक बताए है Elongated का मतलब भही होता है Lamba बहुत बड़ा Pointed होता है Nukila Pointed end का मतलब होता है Nukila तो लो कुछ और भी मीनिंग देख लो Nukila Pointed का मतलब क्या होता है Nukila होता है Avantantly मतलब होता है Prachur Matramen Prachur Matramen Classified का बर्गी क्रत किया जाता है Classified का होता है Bargी क्रत किया जाता है Bargी क्रत किया जाता है अगर कोई बड़ मीनिंग इसमें छूटे आए जो मैंने नहीं बताया और आपको नहीं आ रहा है तो आप अपनी मोवाइल की दिक्समेरी से भी उसको दूल सकते हैं तो इन पॉइंट्स को आपको याद करना जरूरी है तो इसके टाइप जो रहे हैं में उन्हें भी पढ़ाने वाला हूँ तो उनको भी आप इसी बीडियो के अंदर देख पाएंगे तो वो पॉइंट क्या है जायलम फिलोईम के वारे में जो भी मतलब बताया था मैंने पीछली इसी बीडियो में चैप्टर में इसी वीडियो के चैप्टर में तो वो जो था उसके बार में जानकारी लेनी के जरूवत नहीं है ज्यादा अभी हम फाइवर के कुछ और पॉइ इस से यहां दे रखी है अपका जूट है इसको पड़ते है कौरुचस, कौर्चोस, कौर्चुरस, कैपिलेरीज नहीं परपार